दोस्तों, जब भी आप ठंड में मशरूम मटर बनाते हो तो आपको ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि मशरूम का फ्लेवर कैसा आता है। मशरूम का और मटर का फ्लेवर जैसा है, उस हिसाब से ही मसाले होने चाहिए, है ना? तो मशरूम का फ्लेवर थोड़ा मीठी होता है और मटर का फ्लेवर ठंड में मीठा मीठा होता है। तो दोस्तों, ये रेसिपी मैंने बिल्कुल उस हिसाब से बनाई है। घर के ही मसाले हैं, लेकिन जब बनाओगे तो फ्लेवर अलग आएगा।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ भरत और आपका स्वागत है भरत किचन हिंदी में। तो फिर देर किस बात की, चलो फिर शुरू करते हैं। अब यहाँ पर मशरूम मटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 400 ग्राम मशरूम का इस्तेमाल किया है और आप देख सकते हो मैं यहाँ पर जानबूझ के थोड़े से डर्टी मशरूम लाया हूँ, थोड़े से गंदे मशरूम लाया हूँ। गंदे मतलब क्वालिटी में तो अच्छे ही हैं, लेकिन थोड़े से डर्टी हैं। तो पहले मैं आपको बता दूँ कि इसकी जो स्टेम्स हैं, आप इसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन पूरी यूज़ नहीं करनी, क्योंकि सबसे जो बॉटम वाला पार्ट होता है ये काफ़ी ज़्यादा वुडी होता है, लकड़ी जैसा सा फील होगा अगर आप इसको बना दोगे। तब नीचे वाला पार्ट यहाँ पर काट देना, उसको डिस्कार्ड कर देना। और अब बात आती है इस गंदगी को साफ़ करने की कि मशरूम साफ़ कैसे करने हैं। बहुत आसान है दोस्तों, आप थोड़ा सा गेहूं का आटा लेना जिससे हम रोटियां बनाते हैं, उसको अच्छे से मशरूम में रब करना और इसकी बाहर की जो सरफेस है आप उसको ऐसे रब करके अच्छे से साफ़ कर लेना। जितनी गंदगी होगी मशरूम से वो निकलने लग जाएगी। पहले तो मशरूम कंपोस्ट में बनते थे, लेकिन आजकल न्यूज़पेपर रैक्स में बनते हैं, तो इनको साफ़ करना बहुत आसान है और काफ़ी साफ़ मशरूम भी मार्केट में मिलते हैं अगर आप ढूंढोगे तो। पर ये कॉमन वाले हैं बटन मशरूम्स, इसलिए मैं जानबूझ के यही लाया हूँ। अच्छा, थोड़ी देर आप आटा इसमें लगे रहने देना लगभग एक दो मिनट के लिए, और फिर एक जाली में डालकर आप थोड़े से वार्म वाटर से इसको क्लीन कर देना। वार्म वाटर करने का आपके पास टाइम नहीं है तो आप नॉर्मल पानी से भी इसको साफ़ कर लेना। बेसिकली पानी से साफ़ करने से जितनी भी गंदगी होगी वो नीचे चली जाएगी, आटा सारा बह जाएगा और आप देख सकते हो पानी में सारी गंदगी आ चुकी है, दिख रही है ना आपको। और मशरूम अब साफ़ हो गए हैं। एक बार इसको फिर से रिंस कर लेना ताकि और क्लीन हो जाए। और बस अब फटाफट से यहाँ पर कटिंग चॉपिंग शुरू करते हैं मशरूम मटर के लिए। तो मैं तो प्रेशर कुकर में बना रहा हूँ, इसलिए मैंने मशरूम को बड़े-बड़े पीसेस में ही काटा है, हाफ में डिवाइड किया है। और अगर आपके पास बहुत बड़ा मशरूम है तो आप उसको चार पार्ट में डिवाइड कर लेना, यानी कि उनको लगभग इक्वल प्रपोर्शन में ही रखना है। प्रेशर कुकर में बनाने का ये फ़ायदा है कि आपकी मेहनत थोड़ी कम है, इनको गलाने के लिए ज़्यादा छोटा करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही गल जाएंगे। मशरूम के साथ साथ आपको यहाँ पर थोड़ी सी और कटिंग चॉपिंग करनी होगी, वो है प्याज की। और ध्यान रहे, मैंने बोला था ना कि हम मशरूम के फ्लेवर के हिसाब से और मटर के फ्लेवर के हिसाब से चूज़ करेंगे, तो आपने यहाँ पर प्याज ज़्यादा लेने हैं, लगभग तीन से चार आपने प्याज लेने हैं, थोड़े ज़्यादा है ना। प्याज को आपने यहाँ पर फाइनली चॉप करना है।
अब दोस्तों, मशरूम के फ्लेवर को उठाने के लिए यहाँ पर प्याज की भुनाई बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, अच्छे से भुने होने चाहिए प्याज। तो प्याज भी मीठापन देंगे, मटर भी मीठापन देंगे, लेकिन भुनने से वो सेवरी फ्लेवर को एलिवेट करेंगे और वही बहुत ज़रूरी बात है।
सेवरी से याद आया, आपने यहाँ पर टमाटर लेने हैं, दो टमाटर काफ़ी होंगे अगर आप देसी ले रहे हो।
दोस्तों, मुझे तो सरसों का तेल पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ पर सरसों के तेल का ही इस्तेमाल किया है। आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, देसी घी भी कर सकते हो। सरसों के तेल से थोड़ा सा पंची फ्लेवर आता है, ध्यान रहे इस बात का। ये कच्चा तेल है तो इसको मैंने अच्छे से गर्म किया जब तक इससे धुआँ निकलना शुरू नहीं आता। फिर मैंने गैस को लो करके यहाँ पर जीरा डाला है और सूखी लाल मिर्चें डाली है। अच्छे से रोस्ट होना चाहिए जीरा और सूखी लाल मिर्च। फिर आप यहाँ पर प्याज डालना और अब यहाँ पर टाइम आता है थोड़ी मेहनत का। अभी तक तो काफ़ी काम आसान था, अब थोड़े मेहनत का टाइम है, क्योंकि प्याज को सही से भुनना बहुत ज़रूरी है अगर आप यहाँ पर फ्लेवर डालना चाहते हो। इसलिए अच्छे से थोड़ा सा लग के आप यहाँ पर भुनाई करना, आराम से मीडियम फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर नहीं। हाई फ्लेम पर करोगे तो प्याज बाहर से तो पक जाएँगे लेकिन अंदर तक वो नहीं पक पाएँगे। हमें चाहिए कि प्याज अच्छे से भुना हो, इसलिए आप उसको मीडियम फ्लेम पर ही करना। तो थोड़ा ना साइड्स पे आप ध्यान देना, साइड्स पे टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है गैस में, सेंटर में थोड़ा कम होता है, तो प्याज साइड से ज़्यादा जलने लग जाते हैं। तो इसको बार बार हिलाते ज़रूर रहना। जैसे ही प्याज में हल्का सा ब्राउन कलर आने लग जाए, पहले पिंक होगा, फिर थोड़ा गोल्डन होगा, फिर ब्राउन होगा। जैसे ही ब्राउनिश कलर आने लग जाए, आप यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना। थोड़ा ज़्यादा डाला है मैंने जानबूझ के। थोड़ा सा अच्छे से मिलाने के बाद, थोड़ा अदरक लहसुन का कच्चापन दूर करने के बाद आप यहाँ पर हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल देना। इस टाइम पर डालने से कलर बहुत ज़्यादा एनहांस होके आता है दोस्तों, इस बात का ध्यान देना। थोड़ा सा आपने पकाना है और ताकि ये मसाले जले ना, आप फटाफट से यहाँ पर टमाटर भी डाल देना। और आपको तो पता ही है कि फटाफट से टमाटरों के बाद आपने यहाँ पर नमक डालना है। मैंने आपको शुरुआत में ही बोला था कि इस रेसिपी में भुनाई थोड़ी ज़्यादा होगी, तो टमाटरों को हमें अच्छे से पकाना है जब तक इनसे तेल नहीं अलग हो जाता। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। अच्छे से चला चला के आप इसको पकाते रहना मीडियम फ्लेम पर ही, जब तक तेल अलग नहीं होता। जब तेल एकदम अलग होने लग जाए, टमाटर भुन जाए, सॉफ्ट हो जाए एकदम, फिर आप यहाँ पर दही डालना और दही के सपोर्टर ज़रूर डाल देना, नहीं तो दही डालते ही फट जाएगी। मैंने गैस को लो कर दिया है, दही डाली है, साथ में सपोर्टर डाला है जिसमें है धनिया पाउडर और ये है किचन किंग मसाला। एक बेसिक मसाला है, कॉमन मसाला है जो कि फ्लेवर एलिवेट करता है। अगर आपके पास घर पर हो तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करना, अगर नहीं हो तो आप इसको स्किप कर सकते हो। हाँ, लेकिन दही डालने से इस ग्रेवी का जो फ्लेवर है बिल्कुल अलग आएगा दोस्तों। आप यहाँ पर इसको अच्छे से पका लेना जब तक कि फिर से तेल अलग नहीं हो जाता। और ये देखो सारी चीज़ें एक साथ घुल मिल जाएगी। ये देखो मैं आपको ध्यान से दिखाता हूँ, है ना, सारी चीज़ें घुल गई है ना, अच्छे से भुन के हमने बनाया है। बस यही इस रेसिपी की खास बात है जो मशरूम का फ्लेवर एनहांस करेगी। अब आप यहाँ पर मटर डालना, फ्रेश मटर मिल जाए ठंड के तो बहुत ही बढ़िया है, हल्की सी मीठी बनेगी ये ग्रेवी। फ्रेश ना मिले तो फ्रोज़न तो चल ही सकते हैं। मटर को आप ज़रूर भुन लेना थोड़ा सा, और भुनाई कर ही रहे हैं तो आप यहाँ पर मशरूम भी डाल देना, क्योंकि उनको भी हमने थोड़ा सा भुनना है, थोड़ा सा, लगभग दो से तीन मिनट, ज़्यादा नहीं। और मीडियम फ्लेम पर ही करना है ये सारी चीज़ें, हाई फ्लेम पर नहीं।
बस अब आपने एंड की चीज़ें डालनी है, जैसे कि मैंने यहाँ पर हरी मिर्चें डाली है, अगर आपको स्पाइसी बनाना है तो ही डालना। गरम फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ी सी अदरक की लच्छे डाले हैं, साथ साथ गरम मसाला आएगा यहाँ पर, और कसूरी मेथी तो बिल्कुल मत भूलना। और फ्रेशनेस के लिए धनिया भी मैंने यहाँ पर डाला है। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर अच्छे से मिला देना दोस्तों। मशरूम और मटर भी थोड़े और भुन जाएँगे जब आप ये सब चीज़ें डालोगे, और थोड़ा सा आप इनको चला के और भुन भी लेना। बस अब आपने यहाँ पर एंड में बटर डालना है। मैंने बोला था ना आपको मशरूम के हिसाब से बनाएँगे रेसिपी, तो बटर ज़रूर डालना मशरूम मटर का फ्लेवर इन्हेंस करने के लिए। थोड़ा सा ही काफ़ी होगा। आपने यहाँ पर पानी डालना है, लगभग एक कप मैंने यहाँ पर पानी डाला है। मैंने गर्म पानी डाला है ताकि ग्रेवी का फ्लेवर जो है वो एकदम से चेंज ना हो जाए, उसको शॉक ना लगे। गर्म पानी हो तो आप ज़रूर डालना, नहीं तो आप नॉर्मल भी डाल सकते हो। अब बस अब आपने यहाँ पर ढक्कन लगाना है, दो सीटी देनी है मीडियम फ्लेम पर और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है जब तक इसके सारी गैस नहीं निकल जाती, सारी हवा निकल जाना चाहिए, प्रेशर कुकर डी प्रेशराइज हो जाना चाहिए, फिर ही आप इसका ढक्कन खोलना। एंड that's it. एकदम बढ़िया प्रेशर कुकर वाले मशरूम मटर आपको मिलेंगे, सॉफ्ट होंगे एकदम और इनको खाने में बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। आप इसको फुलके के साथ ही बनाकर देखना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं दोस्तों। ठंड में इसको एक बार बनाना तो सच में बिल्कुल बनता है।